हेलो एबरीबन वेलकम बैक टू कभीताईच हेयर थमलेल तो आपनी देखी लिया होगा तो फिर इस वीडियो के साथ आन्ति तक जरूर जुड़े क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफी बेनिफिशियल होने वाला है जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस साल इंडिपेंडेंट्स डे को 75 इयर्स पूरे हो गए इसलिए 75 आजादी का अमरित महत सब बनाया जा रहा है इसी इनिशियेटिव में ICCR यानि इंडियन काउंसिल फॉर कल्चरल रिलेशन्स ने प्रेजेंट किया है एक न्यू ऑनलाइन स्पीचलेस इन टर्म्स आफ प्रेज पोश्टर एंड पेंटिंग कॉंपिटीशन 2021 जिसमें पार्टिसिपेट करके आप करोडों की कैश मनी ज परीद सकते हैं जो काफी अन्बिलीवेवल हैं इन्ट्रोडक्शन एंड ऑब्जेक्टिव यह एक ऑनलाइन पेंटिंग और पोश्टर कमपिडीशन है जहां पे टाइटल और टॉपिक है माई आइडिया ओफ इंडिया पाल्टीसिपेंट्स अपना आल्ट वर्क आई सी सी को ऑनलाइन समिट कर सकते हैं ओन वैप साइट हाई रेजोल्यूशन पिच्चर आर्ट वर्क की अपलोड आपको करनी है एक्जिवीशन का फॉर्मेट आल्टिस्टेस का एक्सप्रेशन केटेग्राइजड होना चाहिए पेंटिंग या पोश्टर में आप पोश्टर और प पॉइंट प्राइस केटेग्री जो आपको कम्प्लीटली शौक कर देंगी कटेग्री ए फॉरेन पार्टिसिपेंट्स प्राइज एमाउंट यहां पे डॉलर्स में है इसलिए इनको इंडियन रुपीज में भी यहां पे कनवर्ट किया गया है फिस्ट रैंक प्राइज प 15,000 डॉलर्स एक लाख पॉच हजार होता है इंडियन रुपीज में और थर्ड प्राइज है एक हजार डॉलर्स होता है इन इंडियन करेंसी केटेगरी भी इंडियन पार्टिसिपेंट्स यह आई एन आर में हैं फर्स्ट प्राइज पोश्टर और पेंटिंग का है एक लाग पच्छिस हजार रुपे सेकेंड प्राइज है पच्छतर हजार रुपे और थर्ड प्राइज है पचास हजार रुपे अगर आप सभी एमाउंट को एड कर दें तो यहाँ पे संख्या एक करोड तेरा लाग से भी ज्यादा की होती है एक्षिवीशन और प्राइज सेरिमनी बेश्ट आफ द बर्क्स एक्स्प्रेशंस विल बी एक्षिवीटेड इन लीडिंग आर्ट गैलरीज और इंडिया और अबरोड फिजिकल एक्षिवीशन का ग्रेंट फिनाल न्यू डेली में होगा विद कुल्चरल फंक्शन और प्र की गई हैं और कोई भी एज लिमिट भी नहीं है थीम माई आइडिया ऑफ इंडिया ही होनी चाहिए पार्टिसिपेंट्स को पना वर्क पी एंजी आजे पी इजी फाइल्स में मैक्सिमम साइज 10 MB के साथ अपलोड करना है हाई रेजोलूशन फाइल्स रखें ऑफ वर्क और गनाइजर को उनकी ज़रुवत बढ़ सकती है इनकेस दावर्क इस शॉर्ट लिष्टेड अनी फॉर्म ऑफ इंडिसेंट और अब्जेशन पॉल्ट्रेयल ऑफ बुमेन एंड चाल्ड नुडिटी अनिमल बिच्वैलिटी डायरेक्ट और इंडायरेक्ट हेट एं श्ट्रिक्ली प्रोहिविटेड एंड विल वी रिजेक्टेड वर्क का इवैलुएशन एक हाई लेवल जूरी के द्वारा किया जाएगा आल्ट कॉंपिटीशन के एनाउंसमेंट 15 ओगस्ट को हुई थी लास्ट डेट है 30 सेप्टेमबर एवैलुएशन ऑफ एंट्री जूरी के द्वारा किया जाएगा ओन 2 अक्टोबर एवार्ट्स का डिकलेरेशन होगा ओन 15 ओक्टोबर और बाकी डेट्स अभी डिसाइड़ की जानी है लास्ट वन आई बुट लाइक टू से देट किये बहुत यूनिक इनिसेटीब है और ऐसे रेर कमपेडिशन बहुत मुश्किल से मिल पाते हैं उमीद है आपको मेरी ये कोशिस पसंद आई होगी तो एज इस वीडियो को लाइक करें जादा से जादा शेयर करें और अपना फीड़ बैक कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पे क्लिक करें तो मिलते हैं फिर एक न्यू इन्फोर्मेर्टीब अपडेट के साथ तिल एन ओक के बाई थैंक्स पर वाचिंग थैंक्स तू एब्रीवन